अगर वो महालक्ष्मी बाचक दंबे रुपा है तो वो महाकाली भी है उसने च्छमा याच्णा की ममा से सच्छने ममा में बहुत बुरी भावना से तुमारे पास आया था और उसकी पवित्रता उसकी शक्ती ने मा बुरुआ दिया उसके मुक्से तो एसी गजब की परक्षक्ती की जरूरत है हमें कि हम दूर से ही एक सरा कर लें कोन जिस बाव से मेरे पास आगा था और ये परक्षक्ती ये अश्ट शक्तियां केवल शिर्थ के साथ योग लगाने से भी प्राप्तभूरी जितना जिसका गहरी योग उतनी उसकी शक्तियों की परसंतेश बढ़ी है तो ये बोग पूछता है या नहीं एक तो इस प्रकार के जो भी गेम करते हैं ये महा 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 पाप है सीधा भगवान की भावनाओं के साथ खिलवार है किसे दामराज भी कभी बात नहीं करेगा एसा गेम ना के देना दूसरी बात ऐसे गेम में फसे भी नहीं है दूसरी बात अगर मेरे भोग में भावनाई है तो 101% कहुचता है वो बाबा के पास जब बाबा व्यक्त हुए पीनो टाइम भोजन का भोग लगता था एक दो मिनट का मेसिज भी आदा था एक बार हमारी दीदी ने बड़ी केलाश दीदी उको बोग लगने देज़ा वो सुरू से ही ट्रांस में जाती है जब से वो छोती है बाबा के सामने आई है बाबा ने सीन लिखाया बतन में उनको कि वो ठाली लेकर आई बाबा ने एक दपी खोली उस लेसे साम लिखल के भागा वो दर दे कि मैं तो बोजन लेकर आई थी ये साम कहां से आगया दपी में तो बाबा ने कहा कि बच्ची देखो मिस्टेक तहां हुई है जाकर देखो अब वो भागी में लीचे आई वाकस और बंडारे ने ठाली लेकर गई जो ने भी पात्माई के उनन सब को बुलाया कि आज बाबा ने ऐसाइसा कुछ दिखाया है सब में वो दपी आपको लिये करके सब कुछ ठीक था लास्ट में डपी खोली जिसमें फ़नीर की सबी थी यह चावल था शायद उस पिक रानमा बाल करा थी उस बाल का साफ दिखा दिया तो बैबा जब दो बारा बोग लेकर देए तो उसने सुख़ा बाबा आप लेको बाल का जबाबारा साफ दिखा दिया कहते बच्ची के सुक्ष्व बतन है यहां छोती चीज भी क्या दिखाई दिखाई ने कहीं गदी दिखें सुक्ष्व बतन है छोटी चीज बड़ी दिखाई दिखें बाबा ने कहा हं बच्चे तुम किस को भूग लगा नहीं आई हूँ किस परीके से लगाना चाहिए तो भी सोबा के अग्राफ तो हुआ रही है कल तक तो परशाद चड़ा कर अपने को अती सोबा की शाली समस्ते पे अक सामने खिला में का मूखा मिला रहे है हमारे घर में लिए आर्टिफिस से पी अच्छी भी ना हो तो भी डाइनिंग के बल होता है एक घर के कोने में तो पूटिस पूटिस सी प्रेट ने खाना खाऊंगे पर दिनर सेटी है तेरे घर में उन्हें भी यूस नहीं करती हो किसलिए है महमानों के अगर नहीं पिले और कोई स्पेशल महमाना आगे के तो उसी से भाग लाइए तो नहीं के अच्छा से खातरी करते हैं उनके के लिए परोस्ते भी घंसे हैं हमारे घर में खुद इस प्रिश्शी का इस प्रह्मार का तीनों लोगों का सबसे बड़ा महमान चर्ट के आया है उसे हम कैसे भूब लगाते हैं देदारीयों के लिए नहीं लेंगे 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 लेंगेश्य दीलर्स से यह भी हम लेज सकते हैं तो भगवान को भूब लगानी कर तरीका पैसा होना चाहिए उसके बढ़ा दी आईगी कोई होगा क्या वोगर अफसूस हुआ मैंने एक जगा देखा डिस्प तिर उसके ओपर रोटी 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 वाँ जा रहे हैं बाबा को गोग लगा देजिए तुम्हारी इन सब्जी रोटी चारब का बुटा नहीं है इसका बुटा है उसमें बाब में रिखाए ये लिए कि गोग लगाना की काम उतार करने की ब्राबन पड़िवार की प्रठा है बोग लगातर ही आएंगे काम उतार हो नहीं है तुम्हारा ऐसा बोग नहीं चेहिए उसको केवल भावना प्रतान बले तुम कुछ रिना एक पूल भी रखो तो उसमें तरी भावना पर दो कि वो भूका भगवान उस पूल में से भी भावना लेकर के प्रत तो हो जाए प्रत आनव भी तो हो जाए भावना का होना जरू नहीं है काम कार्णा नहीं कूटी के बाबा लेक्ता है नीचे ठानी पटक दी क्या क्या बाबा को भूक अड़ा किया है अपने घर के सबस्यों तो भी चार बार जाके पूछते हैं सब्जी चाहिए रोती चाहिए कुछ और चाहिए बाबा के पास पांच मिनेटी बैखने का वक्त नहीं है कि हम पांच मिनेट कसली से किमिनान से बैखें तो सही इसी सब्सक्राइब बाबा ने कुमारों की बटी की मदुदन में सभी भारत से कुमार आये बाबा भी मिलने आये बाबा बहुत यहीं गेवी बाते कुमारों से कर रहे है अचानक बाबा की लहर बदली कि लहरी बाबा है बो तब लहर बदले कुछ कह नहीं सकते इसलिए बाबा का एक नाम क्या है? लहली बाबा. उसकी लहर बदती रहती है. बाबा ने का कुमार बच्छे भी बाबा को बहोर क्यार करते हैं. हम भी पीछे-पीछे बैखे थे, कम से कम 15 साल जाली बातों भी. तो बाबा ने का कुमार बच्छे हैं जो भरों से बहार देते हैं, बहार तब हो खाते हैं एक खुद बनाते हैं, पर बाबा को इतना ज्याज रते हैं कि बाबा को भूग लगाए बिना नहीं खाते हैं. फिर बाबा मुस्क पुराये, कुमारों को दृष्टी भी, फिर बाब बाबा ने कहा, कुमार विजी बोत होते, खाना बनाने में इप्रस नहीं होता, रोटी कपाटी से मिस्त रहे हैं, पुलाओ के जोड़ी को हुआ, सबसे सेवेट खाना होता लेंगा, फुकर में सीपी लना ही है, फिर दक्तर को लेंगे, और फुकर ही बाबा के साम दे रहेंग बाबा ने कहा, हां बच्के को किदना पी विजी कयू ना हो, खुकर में खाये गागे। आपने एक प्लेट में जी नी जी नी नी जी नी जी न Peach नी नीजीका लेगा। नै ने आई ? भूपर कने सेट में, सब्धी दरी सेंकर्स पर ये क्लास में नितर आई है, हर सबादे पे एक को कुमार जरूर मिलते हैं, क्लिधे हम भी ये ऐथे लगाते हैं हम भी कुकर में भोग लगा जाते हैं कि बहुत ज्यादा वीजी होते जल्दी में होते बाबा के सामने कुकर ही रखे तो केल भोग स्विकार भी इंकता उसकी निग्राणी में भोग बनता ही है एक बाब किसी सब्जी में नमक तालना भूल गए फिर भोग की धाली गई फिर बाबा मुस्कुरा है बाबा ने धाली पक्री नहीं बाबा ने कहा बच्छे जहां कर चखो और देखो दल्दी का होगी है फिर से भाली वापस आई फिर बंजारी के पास पोचे कि बापा ने आज वोपने लिए बुला कुछ को बलती है चखो पहले से तो जो निमेत आत्मा कि उसने चखा तो एक सब्जी में नमक नहीं था तो उसकी लिग्राही पे बना हैँ ने चखा नमक डाल मा भूल गहें बच्चोंको नहीं बता, पर उसको बता है अब इसका नहीं थी, बाबा को कोई लौ या हाई री दिती है? क्योंके नमक पाता है और तो इसके हैं ऐसी वात नहीं है परन्तु बाबा गुर्मा भोजन का बहुत रिस्पेक्ट करते थे बाबा कहते थे बच्चे ये दुख भनजन भोजन है अगर इसे तुम प्रेश से, श्रप्दा से, भाउं से खाओगे तो ये तुमारे पताने कितने दुखों को, कितने कश्टों को हर लेगा तुमारे कड़े संसारों को खतम कर देगा, मन की बिमारियों को नश्ट कर देगा इंजेक्शन की तरह काम करेगा, क्योंकि ये दुख्दा भोजन है इसमें शिव की डारेक तश्टी बरके आती है प्रन्तु कंडिशन तुमारा भाव के साहे, उसको स्विकार कर देगा अब उसमें नवत नहीं है सब्जी में बाबा को भोग लट्री बेल बसता है, रिकोर्ड बसता है और सब खाने पर फूखते है उसमें जो भी बाबा के बच्चे थे उस बिलानमती सब्जी को खाते, कोई नाख चड़ाता, कोई फेखता, कोई खाता, कोई क्या चरता तो ये ब्रह्मा भोजन का अतुमान होता इससे लिए बाबा ने ये मिस्टेख भी कराई और उस दिल से ये आदिश दिया कि जो निमित आत्मा ने बच्चा रहे थी, वो पहले भोजन को एक, के बच्चे लिए उसके बाद बाबा को बोग लगा है और उसके इत्रता शुग है, कि सूर्य भाई महां होते हैं, कहीं वी तीनो जगा में तो वो बोजन को चक्ते हैं कहते हैं क्ये बच्चे लिए कि सभी चक्का चुकी शुग कर दो कई लम ने देखा हैं माताओं की आदत होती, देनों की आदत होती है, भोजन बना रहे हैं इदर से भी, उतर से भी, ऐसे और उसको खाने वाले की भूग ही खतम लिए होती क्योंकि जैसे भाव से बनाया वे साथी खाने वाले प्यालत हो जाएगे इसलिए रसोई में जाकर मूँ बन रगए जब तक हम भावार का भूँ बना रहे हैं पहले कुद को त्रप्ति पीछी गए हम जगनात कुरी गए कि यहां का नियम क्या है कि बोग बनानी से पहले जगनाते हैं कि यहां का नियम क्या है उन्हें बहूत अच्शी तरा से छाथा दिया जाता है खिला के बहुत अच्शी तरा से उनकी भूप खतम कर दी जाते हैं जत्वर्दस्ति रभ्ब उनको बोल बोल कि यह कि खाओ यह और खाओ और खाओ और खाओ नहां तक बर दिया जाता है और फिर उनको कहते कि अब दर्माद तो वो त्रम्प मानाते लिए उन्हें भूप नहीं लगती हुदी आप सकती नहीं जाती। इच्छा मेही जाती। त्रम्प मान्प से वो भूप बनाते हैं और वहां कि यह लाहिए है कि जड़नाज जी को जो भूप चलता है। इतना से में ही पेक रख जाता है, कितना में कोई भूका हो, तेवन इतने से में पेक रख जाता है, रख तो हो जाता है इसानी, क्यों, बनाया किस भाव से, किस भाव से बनाया है, तो भगवान को जब भूद लगाएं, तो संकल्प मेरी वो जूटा ना हो, संकल्क में भी जूटा नहीं होना चाहिए अड़को संकल्क में भी जूटा हो गया तो वो परण पवित्रसक्ता उसको स्विकार नहीं करेगी बहुत योगियम तो गोकर भोजन बनाना कोई काम का समय नहीं है आज में माता है बहुत बैटें उसको कहना चाहिए आपको गुसा आ रहा है आपको टेंशन है तो भोजन बनानी को दिले कर दीजिए अगर आपने मूड़क सेट में बहुत सारे खराख फोर्स में टेंशन में भोजन बनाया क्योंकि सबसे ज्यादा अल का असर इंजेक्षन की तरह मन का दूता है और जैसे मन से बनाएंगे वो असर अंतर पड़ता है साइंटेसिस पर बड़ी बड़ी निसर्च कर चुके हैं बड़ी बड़ी निसर्च हो चुकी है इसकर तो जब हम घर में भोग लगाएं या सेंटर पर भोग लगाएं एक उत्रत तमन इदर चखा चुकी में बूबंद हमारा तुनिया में जब तक बाबा को गुरुवार का भोग नहीं लगता हम कुछ में खाते भोग लगने के बाद भी कुछ खाते तब हम बाबा को भूग लगाएं भूग लगाने से इनी जैप्ली कुन्यों में ब्रदी होती है अगर भूगनाएं बहुत जीवन में हैं कस्थ है तकित है आश्वकलताई हैं तो भूग लगाईएं भूगनाएं मिटाईएं भूग में बड़ी सासत है भूगनाओं को समाप्त करनी ही पर अपने मन के भाव को जरूर चेक कर लेना कि में कैसे भाव से लगा रही है क्योंकि भाड़ा केवल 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 बाबना का मुझेवादा है और वही भाड़ा मेरे पुण्यों में व्रत्मी गर्वाई लीजे पुण्यों को बढ़ाएगा वैसे भी संसार में देखिए जब किसी के ओपर कोई ग्रहेचारी आती है कोई विकदा असंकत आता है तो वह अपने गुरुओं के पास जोती साचारियों के पास पोचता है राइस कना लेने के लिए बड़ी ग्रह जारी नर्शत खराब हो गए राभू बरक्रियाश्चनी आ दिया कुछ तो उपाय बताओ अब जब वह एडवाईस देने जाते है में के प्रौषित के प्रौःत के जिहांत से आजिस बात को विचार कीजिएगा लैवे बूह भी पुछना कुछ उनके हाट से पुन्यय करते है उवाइट चुडियों को खिला देने दंगे में चाडादेना बच्छियों को डाल देना ताकि इनके हाद से एक तरफ पुल्ग्ना हो जाए क्पुल्गमाई इसी तो दाभुन हो जाए और जैसे ही पुन्य का प्रभाव बढ़ेगा, पाक का प्रभाव नीचे आ जाएगा, बोगराएं, खत्तम हो जाएगी, इसलिए कराते हैं, लेकिन वो अल्व काली होता है, दोचारी में चलेगा, उसके बाद की कोई पंडीशन है, अरे किया कफ़ा, कुछ असतर लगा भी थ बढ़ेगा, क्योंकि ये भोग कौन से दिन लगाया जाता है, विशेष भोग जो लगता है, वो कौन से दिन लगता है, विशेष भोग जो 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 लगता ह अब इनी एक पुन्य के इससे बढ़ता है देखें, आपने अपने धर में खोदा होया, कुछ दिन के बाद आपने देशा ही मुर्जा रहा है, क्या करोगे इनी एक पुरल, पाली दादों के कहां, जड़ नहीं सुप्री बेंजी, जड़ नहीं मुर्जा रहा है, आपने मुर्जाय हैं, पत्ते देखें, फूल देखें, कलना से की, लेकिन जड़ नहीं डाल रहे हैं, जड में डाल रही है, जड की जड में डाल रही है, पर भी जड में डाल रही है, अपने चीज होड़ना है कि जड में जड में डालती हूँ, वो तेरी आखों के सामने सामने उपर जाता है, कि ओर नीचे जाता है, जे, तब ये रहता है, अपने आखों के सामने कि मेरे जड ड अगले दिन जब आप देखोगे, तो जो मुझा है उड़े पट्टे फूल कलियांदी, वो क्या हो जाएंगे, जब की जल कहाँ डादा, नीचे, और पड़ाव कहा दिखा, उपर, व्रक्ष पती, ये स्रिष्टी ये एक तल्प व्रक्ष है, मनुश्य स्रिष्टी का ज़ार, तल्प व्रक्ष और इसका पती स्वाम, शिव, ज़र हम अपनी भावनाओ का जल, उश्यिव को अरभित करते हैं, तो उसका प्रभाव तो वेटिक नीब Paar今ा पूरे व्रक्ष में पहुंच जाता है, पूरे व्रक्ष में पहुंच जाता है, और जब उसका प्रभाव मेरे पास आता है, तो एक का बहुँ गुणा रुप में रितन रिलता है, वो यहां से मेरे कुन्य व्रद्धी होना शुरू हो जाते है। जो दिस सास्त्रवेली ब्रस्पत का बड़ा नान है, गुरु ब्रह ब्रस्पत दश्षा। बाबा क्या चते मुद्धियों में तुम्हारे सट्पे कौन सी जर्षा बेख रही है और कौन सी उतर रही है ? रहु का ब्रस्पत दश्षा अच्छी होती है, जो हमें सीजा काने जाएगी जी, जो ब्रस्पत दश्षा आंने कहां ने कर जाएगी और इतने जल्बों तक और लेगे, यहां किसी का प्रस्पत ख唰हाब होता है, तो कैसे हैं, पीले कपड़े पुझा करना, उपुवास करना, यह राल करना, तो तुम्हारा प्रस्पत फेळवरने आ जाएगा, क्योंकि ऐसी प्रस्पत खुरहाब हो चाहिए, तो सीधा विबेट पे हमता होता है सब कुछ खटम होने लगता है सोक शांती, संबर्दी, इमान, शान सब जाता है लेकिन जिसकी कुणरी में ब्रस्पत दशा बहुत उच्च वालटी की होती है उसमें गज केस्री योद बनते हैं और गज केस्री का मतलब है जिसके दर्वाजे के सामने गज हाती खड़े हो जिसके पास केस्री मतलब सेरो जजी शक्ति हो और ये राजाओं के पास होती है यानि कि इह हुद शा राजाई योग बनाती है गज केस्री योग बनाती है इसलिए बाबा के दे बच्छे अब तुमारे माटे कोन सीज़ अशा रखी है अब रस्पत का सब्धों तुमें सी दास्वर में किस जन्मों के लिए अब रस्पत को अपने दिवन में लेने के लिए सबसे बैस तरीका है कि गुरुवार के दिन पर मुस्ट गुरु को राजी किया जाए अगर खुद रस्पत रस्पत रस्पन हो गया अगर उसकी प्रपाद्रिष्ट मुझे पढ़ गई तो फिक किसी की ताकत नहीं कोई मेरी की बिगार सके प्रपाद्रिष्टियम मुझे पढ़ चुकी है अब किसी की ताकत नहीं कोई मेरी बिगार सके प्रवितु बेख्पिर से बार बार एगी बात को दो रहोंगी आवश्यक्ता किसकी है भावना स्वार्थ नहीं कामना नहीं इच्छा नहीं उसको प्रस्ट करना है तो नी स्वार्थ बावन से करना है किसी के कहने से नहीं किसी को देख कर नहीं कोई मन में स्वार्थ पैदा करते नहीं नी स्वार्थ बावना अब देखें कैसे सुख्यों में बरती होती है जब किसी के बन में ये विचार आता है, ये संकल्प आता है कि आज ने गुरुवार का वो मुझे बाबा के साथ सेलेब्रेट करना है संकल्प स्वाइच्छ से आना चाहिए अगर कहने से किया, तो एक तो किया, लेकि लोस हुआ मुझे 20% क्योंकि जिसके कहने से मैंने किया, 20% कमिशन इसको मिलेआ, तो लोस किसका हुआ पूरा का पूरा किया मैंने, और लोस किसको हो गया, तो स्वाइच्छ से करें हम, इस सबा में देखिए, मुझे लगता है वन्ठा उचेन के आसपास बेखे रहेंगे, है ना, एक हजार को एक हजार के आसपास, एक सारो में गुरुवार कितने आते हैं, 52, दस क्योंहां लगा लीजिए, जिसमें दिवारी, गोली, ममा दे, अठारा जन्वरी, दाधी के वागर आते हैं, जो अलोगिक क्योंहां, दस, कितने हो है कोटल, शिक्स की दू, बैखे कितने ही आपर, एक हजार के आसपास, कानपूर के एक कुछ कनेक्शन में है, अगर हम पांच लोग का गुरुप बनाएं, दस लोग ताधी गुरुप बनाएं, तो साल में एक दो गुरुवार और एक ब्रह्मा भुजन यह शार्म, बजवान यी नहीं कर सकते हैं, उसके लिए उसके बच्चों को खिलान नहीं सकते में, भुज़ो है? Хाय या ना, क्या किते हो दो है? क्योंकि इसे बहुत बहुत बढ़ी चिख नहीं अमघनया को, अन्दान, महा दान बोला गया है, सबसे बढ़ा दानंदान है करनाच नहीं ए स्वार कबाह से सुवा इच्छा से ओफर कमवे साम्य के जू सुवाइच्छा से होता है उसके इच्छा अनकूल का तो हुता है इसे ये स्वाइच्छा मस्ट कंबल सरी है। दूसरी बात, जब किसी को ये जिचार आया, तो कही बार क्या होते हैं, हमें देखे हमारे भाई होते, विसी होते, बैजी, अच्छा कर गुरुवार है ना, अच्छा कर मिली बारी है ना, ये लोग पक्ड़ो, बोग लगा देना मेरा है। जैसे कुछ थाम उतार दी है, जैसे सर्के से कुछ बोज उतार रखे पेख दिया। बैजी ने का भाई कल गुरुवार है आतो जाना। तुमारी ओर से बोग ओपर होगा बरवान जी को। बैजी कर तो मर्जन की फुर्सत नहीं कुछ एजरे काम लिटाने है। अच्छा, ठीक है भाई बोगात रही। बैजी तुमेर के टाइब लेट करके पून करती है। बाई जी जाते जाते बोग खातो जाना। अरे बैजी देल हो जाएकी नहीं आसकता है। बावना है कि दिखाई दे रही है। ऐसे कि जब ठाली उपर पहुशती है तो भगवान भी परिशान से के ते बचे तो याद जार रगे देना। बस खतन मावला है। जिसके जैसी भावना उसको वैसा। अब एक माता जिसके आज़ती एच्छी नहीं है। विचारी जौपड़ी में रहती है, महनत मस्दूरी करती है, एक एक रुपिया दचाती है। बुद्वार की शाम मार्कित को जाती है, एक एक पल चुट चुट के लेकर आती है। एक छोटा सा बाबा के लिए फूलों का हार लाती है। बूरी कांटे वे हातों से बेहन जी को बोलती है मेरे तिक फूल अगवानी की ठाली में समख भिप कर लेता, मुझ वरी बच्छी का बेहन जी वरी भावना से हाँ हाँ पच्छी क्यों नहीं जब वो ठाली उपर पहुंश की है तो उपर वाला भियाना सिंधासन चोड़ता है दस कदम आजे बढ़ता है, सर जुकाता है, दोनों हाथ पे लाता है और वो भूख स्वीटार करता है क्योंकि भूखा केवल भावना होता है वो भूखा है वो उसे केवल भावना उसी हित्रक्त किया जा सकता है, दूसरा कोई उपाए नहीं है भूखा है तो अप्णियों में ब्रभी कैसे होती है पतित अपावन इस ब्रह्मारी की सबसे प्योर शत्ता को भूख लगने जा रहा ये अजिस्तान के बना चेले 99% कल्यूप के अंत में प्योरिती का महोन है हर चगा कुछ धार्मी कध्यात्मिक सथानों को छोड़तर किसी के घर्दी पवित्र वाई बेशत्वाले नहीं है बहुत घर्दी मिले ये बहुत घर्दी लेकिन ये जो बाबा के सथान है ये संपूर पवित्र स्थान है इन घरों में 24 घंटे में एक बाबा खुद बाबा चक्कर लगाने आते है चाहिए वो दो स्थान के लिए आए पर 24 घंटे में वो चक्तर लगानी आता है तो बताईए जिस घर में भगमान का आना जाना हो वो इस थान के सथा हूँता जहां सेक्डो साधक बैट कर साधना करते हो जहां बाल ब्रण चारी नहीं हो जहां इतने जिता ज्यान सुनाया जाता हो जहां आत्माओं का प्रभू से मिलन होता हो जहां दुख्यों के दुख दूर होते हो जहां आत्म दर्शन होता हो जहां प्रमात्मा की देजान प्राप्त होती हो ऐसे पावर्फुल परित्र स्थान पर ये ब्रह्मा भोजन ये भोग ये परशाद इसी दर्मी बनता है अब इसको बनाने वाले कोन होते हैं दर्मी का दिनहत्व है बनाने वालों का दिनहत्व है आज मैं आपको सामने से बाते आचाओंगी जितना भोग लगाने का पाइड़ा है उतना बनाने का भी नहत्त है प्रण्टु कंडिशन अगर आप नियव धारनाओं में पके हैं तो अब सामने से ओपर कर सकते हैं लोग हम ये भोग बनाने की सेवा करेंगे चाह भाई है चाह ब्रहें हैं ओपर कर सकते हैं स्वाइचाते में दूते हैं अगर गैजी हाँ बोले तो ठीक नहीं बोले तो भी ठीक है अजर आप नियद मर्यादाओं पे धिले हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट से बहुत से दूरी बनाता रुखिए नहीं तो पुन्य की बजाए पाप हो जाएगा क्योंकि ये सबसे पुत्र सुपागी लिए बनाहा है ये केवल पुन्य काज्मों के हाथ से बनी सकता है ब्रंचारियों के हाथ से बनी सकता है इसी निए बाता दुशी नहीं जाएगा